Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों फिर सब सभी का स्वागत है tech marine का एक नया वीडियो पे। दोस्तों बहुत दिनों बाद आज आप लोगों के सामने मैं कुछ ऐसे दोनों स्मार्ट वॉच का कंपैरिजन करने वाला हूँ जो आपको करीब फोर थाउजेंड के प्राइस रेंज पे देखने को मिल जाएगा। जहाँ पे एक साइड पे है नॉइस की तरफ से आने वाला noisefit force plus and दूसरे साइड पे है Fastrack Revoltt F S one pro. तो ये दोनों स्मार्ट वॉच का कंपेयर करके देखते हैं कि कौन सा वाला स्मार्ट वॉच आप लोगों के लिए वैल्यू फॉर मनी होता है। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो, दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं noisefit force plus के डिज़ाइन वगैरह को लेके। तो यहाँ पे आपको एक राउंड डायल देखने को मिल जाता है जहाँ पे जो फ्रेम है आपको मेटेलिक फ्रेम प्रोवाइड कराया जाएगा। उसके साथ जो स्ट्रैप है आपको सिलिकॉन स्ट्रैप देखने को मिल जाता है। राइट साइड पे आपको दो बटन देखने को मिल जाता है जो डेडिकेटेड बटन है, एक है मेन्यू के लिए and the second one is for sports mode. तो यहाँ पे अगर आउटर साइड पे देखते हो तो काफ़ी बढ़िया लुक्स के साथ ये स्मार्ट वॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। इसके साथ अगर हम इस पर डिस्प्ले वगैरह का बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको वन पॉइंट फोर सिक्स इंच का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा जो राउंड डायल है ऑब्वियसली। एंड यहाँ पे आपको four sixty six into four sixty pixels का रेजोल्यूशन भी देखने को मिल जाता है एंड करीब फाइव हंड्रेड निट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी आपको कंपनी प्रोवाइड करता है। तो डिस्प्ले के मामले में अगर आप देखते हो तो noisefit force plus आपको बढ़िया प्रोवाइड किया जाता है। बट इसके साथ अगर आप कंपेयर कर लेते हो फास्ट्रैक की revoltt F S one pro का, तो यहाँ पे आप लोगों को एक स्क्वायर डायल देखने को मिल जाएगा, ऑब्वियसली मेटेलिक फ्रेम के साथ सिलिकॉन स्ट्रैप के साथ आता है। एंड आपको यहाँ पे भी राइट साइड पे एक रोटेटिंग बटन देखने को मिल जाएगा जिसके थ्रू आप मेनू वगैरह को एक्सेस कर सकते हो। बट यहाँ पे कोई भी स्पोर्ट्स मोड के लिए डेडिकेटेड बटन आपको प्रोवाइड नहीं किया जाता है। बट ये जो फास्ट्रैक का एफ एस वन प्रो है यहाँ पे आपको एक बढ़िया चीज़ देखने को मिल जाएगी डिज़ाइन के अंदर, जहाँ पे ये जो स्मार्ट वॉच ये एक आर्च्ड शेप पे आता है, मतलब थोड़ा सा कर्वी डिज़ाइन के ऊपर आता है ये पूरा का पूरा ही स्मार्ट वॉच। तो डिस्प्ले अगर आप देखते हो तो यहाँ पे आपको वन पॉइंट नाइन सिक्स इंच का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा जहाँ पे four hundred ten into five twenty pixels का रेजोल्यूशन देखने को मिल जाता है एंड फाइव हंड्रेड निट्स तक का पीक ब्राइटनेस भी आपको देखने को मिलता है। तो अगर आप देखते हो स्क्रीन के मामले में तो ऑब्वियसली फास्ट्रैक के एफ एस वन प्रो जो है revoltt F S one pro वो आगे रहता है। हम बात करते हैं दोनों ही स्मार्ट वॉच के कॉलिंग फीचर्स वगैरह को लेके। तो नॉइस का जो स्मार्ट वॉच है उसके अंदर आपको ट्रूसिंक टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगा, सीमलेस कनेक्शन है, आपको एक सर्टेन रेंज तक काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगा, डेडिकेटेड माइक स्पीकर मिलता है, आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट्स वगैरह सेव कर सकते हो, स्पीड डायल का ऑप्शन, आपको एक फुल साइज नंबर पैड मिल जाता है। बट अगर आप revoltt F S one pro का बात करते हो तो यहाँ पे आपको सिंगल सिंक ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एडवांस चिपसेट प्रोवाइड किया जाता है फॉर सीमलेस कनेक्शन। यहाँ पे भी आपको माइक मिल जाएगा, स्पीकर मिल जाएगा और उसके साथ साथ फुल साइज डायल पैड मिलता है, स्पीड डायल का ऑप्शन है, आप कॉन्टैक्ट वगैरह इसमें भी सेव करके रख सकते हो। तो कॉलिंग के मामले में अगर आप देखते हो तो दोनों के अंदर ही काफ़ी सिमिलर पैटर्न आपको देखने को मिल जाता है। बट हाँ, कॉलिंग का क्वालिटी कैसा है वो खैर जब ये स्मार्ट वॉच लॉन्च होगा तब हम लोग रिव्यू करके देखेंगे। अब बात करते हैं वॉच फेसेस वगैरह को लेके, तो नॉइस जो स्मार्ट वॉच है उसके अंदर आपको करीब हंड्रेड प्लस वॉच फेसेस देखने को मिल जाएगा, but revolt F S one pro के अंदर आपको two hundred plus watch faces मिलता है। एंड स्पोर्ट्स मोड के हिसाब से नॉइस के स्मार्ट वॉच के अंदर आपको one thirty plus sports mode मिल जाता है, जहाँ पे फास्ट्रैक का जो स्मार्ट वॉच है उसके अंदर आपको hundred ten plus sports mode देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे उतना भी कोई ज़्यादा अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा, जितना भी प्रोवाइड किया जाता है ऑलमोस्ट आप देखते हो सारे स्मार्ट वॉच के अंदर सेम टू सेम ही होता है, थोड़ा बहुत नंबर के इधर उधर, तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलता है। अब दोस्तों बात करते हैं हेल्थ ट्रैकिंग सिस्टम वगैरह को लेके। सबसे पहले बता दूं कि ये जो स्मार्ट वॉच के हेल्थ ट्रैकिंग सिस्टम है इस पर आप रिलाई ना करो तो ही अच्छा इमरजेंसी सिचुएशन पे। आपके पास अगर कोई भी मेडिकल डिवाइसेस है उसी के थ्रू आप इसको मेजर करो और वही रीडिंग को आप एक्सेप्ट करो। बट यहाँ पे ये जो नॉइस का स्मार्ट वॉच है इसके अंदर आपको नॉइस हेल्थ सूट करके एक प्रॉपर हेल्थ सूट देखने को मिल जाता है, जिसके अंदर आपको heart rate monitoring, S P O two monitoring, breath monitoring, sleep monitoring, stress monitoring, menstrual cycle monitoring सब कुछ देखने को मिल जाएगा। एंड सेम टू सेम आपको सारे के सारे फीचर्स फास्ट्रैक के स्मार्ट वॉच में भी देखने को मिल जाता है। तो मेडिकल या हेल्थ ट्रैकिंग सिस्टम के मामले में कोई भी अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों बैटरी वगैरह को लेके, तो यहाँ पे आपको बैटरी सेक्शन के अंदर एक बड़ा सा चेंज देखने को मिल जाता है। जहाँ पे नॉइस का जो स्मार्ट वॉच है उसके अंदर तो कंपनी क्लेम सेवन डेज का बैटरी लाइफ एंड उसके साथ अगर आप ब्लूटूथ कॉलिंग करते हो तो दो, दो दिन का बैटरी लाइफ आपको प्रोवाइड किया जाता है। बट मेन जो खासियत है वो फास्ट्रैक के revoltt F S one pro के अंदर है, because उसके अंदर आपको नाइट्रोफोस चार्जिंग टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है, जहां पे अगर आप सिर्फ दस मिनट चार्ज करोगे आपका स्मार्ट वॉच एक दिन के लिए कंटिन्यू परफॉर्म कर देगा। और इसके साथ आपका ये जो स्मार्ट वॉच है ये सात दिन तक का बैटरी लाइफ प्रोवाइड करता है विद ब्लूटूथ कॉलिंग दो दिन तक का बैटरी लाइफ दे देगा। तो बैटरी के मामले में या चार्जिंग फैसिलिटी के मामले में अगर आप देखते हो तो फास्ट्रैक ऑब्वियसली आगे रहता है। अब बात करते हैं वाटर रेजिस्टेंट टेक्नोलॉजी को लेकर, तो यहाँ पे दोनों ही smart watch I P sixty eight के साथ आता है, तो वाटर, डस्ट, स्वेट वगैरह का जो स्प्लैशेस है वो झेल लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी जितने भी अलग अलग फीचर्स होते हैं like water reminder, sanitary reminder, stop watch, alarm, calculator, world clock, ये वो जितने भी अलग अलग फीचर्स है सबके सब स्मार्ट नोटिफिकेशंस वगैरह सब आपको दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर देखने को मिलता है। अब यहाँ पे बात है नॉइस का एक पर्टिकुलर ऐप आता है, शायद नॉइस फिट करके कोई ऐप आता है जिसके थ्रू आप इस स्मार्ट वॉच को नॉइस का स्मार्ट वॉच को कनेक्ट कर सकते हो। एंड जो फास्ट्रैक का है उसके अंदर आपको fastrack refresh world app करके एक ऐप आता है जिसके अंदर आप इस पर्टिकुलर आपके स्मार्ट वॉच को रजिस्टर करके कनेक्ट कर सकते हो, तो वहाँ पे आपके सारे रीडिंग वगैरह जो दे देगा। अब प्राइस वगैरह का अगर मैं बात करता हूँ तो नॉइज़ वाला थ्री ट्रिपल नाइन प्राइस के साथ आता है एंड जो फास्ट्रैक का है वो थ्री डबल नाइन फाइव के आता है, तो चार रुपये के इधर उधर है।
बट हाँ, अगर आप बोलते हो चार हज़ार के नीचे कौन सा वाला स्मार्ट वॉच इन दोनों में से सही है, तो मैं ऑब्वियसली सजेस्ट करूंगा फास्ट ट्रैक का revoltt F S one pro, because revoltt F S one जो था वो काफ़ी बढ़िया प्रोडक्ट था। एफ एस वन pro के अंदर भी आपको डिज़ाइन पे, आपको फीचर्स वगैरह के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस देखने को मिल जाता है, जो मेरे को काफ़ी बढ़िया लगा compare to Noisefit Force Plus. अब आपके ऊपर है आप कौन सा ब्रांड के ऊपर रिलाई करते हो, तो ऑब्वियस बात है आप उस हिसाब से चूज़ करते हो, बट प्राइस के मामले में ज़्यादा कुछ अंतर आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अच्छे से रहना, ठीक से रहना।